Hello दोस्तों, welcome back to my new video. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आज हमारे बीटीएस के मेंबर Jhope मिलिट्री से डिस्चार्ज हुए हैं। तो Jhope मिलिट्री से डिस्चार्ज होने के बाद हम सभी आर्मी के साथ बातें करने के लिए आज वन पॉइंट फाइव इयर्स के बाद लाइव आए थे। एंड Jhope के मिलिट्री के बाद उसकी इस फर्स्ट लाइफ को हम सभी हिंदी में आज इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो इसीलिए आप सभी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करना।
나 일 년 육 개월, 일 년 육 개월이면 정말.
तो Jhope लाइव में सबसे पहले अपने पेट इमोजी स्क्वायरल के बैलून को अपने फेस के आगे लगाए होते हैं एंड then Jhope balloon को उड़ाकर कहते हैं कि एवरीवन Jhope वापस आ गया, मैं मिलिट्री से आज डिस्चार्ज हो गया, मुझे इस पर बिलीव ही नहीं हो रहा है। मैं पिछले वन ईयर और सिक्स मंथ से ऐसा कोरियन सिटीज़न अपनी ड्यूटी को पूरा करने के लिए मिलिट्री में ऐसा जंग हौसुक जी रहा था, लेकिन आज एक साल और छः महीने के बाद वापस Jhope बनकर मुझे नया सा लग रहा है। मैं ऐसा कई बार कह चुका हूँ, लेकिन ये सच है कि आप आर्मी के इंकरेजमेंट की वजह से ही मैं मिलिट्री में इतना अच्छा कर पाया। और अब हम साथ में सिर्फ फ्लावर पाथ पर ही चलेंगे। मैंने अभी तक कुछ भी नहीं खाया है, मुझे आज सुबह से ही बहुत कुछ करना था। आज की मेरी मॉर्निंग बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक रही। एक वीक से मैं यही सोच रहा था कि क्या मैं सच में डिस्चार्ज होने वाला हूँ। मैं तो अपने आगे के शेड्यूल के बारे में भी सोचने लगा था, क्योंकि अब मुझे बहुत कुछ करना है। मिलिट्री से डिस्चार्ज हो जाने के बाद का ये टाइम मेरा इम्पॉर्टेंट है। फिर दोस्तों, क्योंकि Jhope ने मिलिट्री में जाने से पहले ये कहा था कि वो मिलिट्री में इंग्लिश को सीखेंगे, तो इस पर Jhope बताती हैं कि इंग्लिश मैं इसे अभी तक नहीं सीख पाया हूँ। सच बताऊँ तो मिलिट्री में हम सभी सोल्जर्स बहुत कुछ कर सकते थे, लेकिन उसे करने के लिए हमारे पास टाइम नहीं रहता था। मैं फिज़िकली हर दिन बहुत ही ज़्यादा थका रहता था। मैं पढ़ना तो चाहता था, लेकिन ऐसा असिस्टेंट ड्रिल इंस्ट्रक्टर मुझे हर दिन बहुत काम करना पड़ता था और काम करने के बाद स्टडी कर पाना मेरे लिए मुश्किल सा था। आज से ये मेरा थर्ड टेक है। मुझे अब ऐसा लग रहा है ये मेरी अलग थर्ड लाइफ की बिगनिंग है। मेरी कंपनी के स्टाफ ने भी मुझे कॉन्ग्रेचुलेट करा और उन्होंने मेरे लिए ये सब डेकोरेशन करी, क्योंकि जब इन्होंने जिनके लिए ये सब किया था तो इसे देखकर मैं जेलस फील कर रहा था। मैं खुद को इस वक्त वीडियो में देख रहा हूँ, शायद तुम सभी ने इसे अभी तक नोटिस नहीं करा होगा, लेकिन मेरा वेट अब बढ़ गया है, तो इसीलिए आज से मुझे वर्कआउट करने की और अपना वेट कम करने की भी ज़रूरत है। मैं मिलिट्री में आपके लिखे हुए लेटर्स को पढ़ता था और उन लेटर्स को पढ़कर मुझे बहुत अच्छा फील होता था। मैं आपके उन सभी इमोशंस और सपोर्ट को भी समझ पाता था जो आप बीटीएस और मेरे लिए दिखाते हो और आप हमारे साथ कितने सिंसियर हो। मिलिट्री एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप लोगों से इन्फ्लुएंस्ड होते हो, लेकिन मैं ऐसा इंसान हूँ जो मैं उन्हें खुद के लिए इन्फ्लुएंस्ड करता था और जब भी मैं किसी नए लोगों से मिलता था तो मैं उनसे भी इन्फ्लुएंस्ड हो जाता था।
Then दोस्तों इसके बाद Jhope अपने मिलिट्री गिफ्ट्स को हमें दिखाते हैं और उन सभी गिफ्ट्स के बारे में बताते हैं। Jhope कहते हैं कि ये क्यूट है ना, ये मेरे मिलिट्री में एक कॉन्सोलर ने मुझे दिया है, ये वाइट टाइगर है, मेरे मेमोरीज़ इसमें हैं, देखो इसमें बहुत सारी फ़ोटोज़ भी हैं। फिर दोस्तों Jhope इस पोस्टर में से एक दो मैसेजेस को पढ़ते हैं और कहते हैं कि एक एक करके इन सभी मैसेजेस को मैं बाद में पढ़ूंगा। मेरी मिलिट्री लाइफ इन्हीं लोगों की वजह से मज़ेदार रही। हमारी एज में लगभग दस साल का डिफरेंस है। ये सभी छोटे किड्स हैं एंड ये बहुत ही अच्छे क्यूट गाइज हैं। And T X T group ने भी मुझे ये फ्लावर्स और लेटर दिए हैं, thank you so much इसे देने के लिए। फिर Jhope गिफ्ट्स वगैरह दिखाने के बाद कहते हैं कि मैं फ्यूचर में तुम्हें मेरी और भी अच्छी साइड्स अब दिखाऊंगा। वैसे तो ये डिसाइड हो गया है कि अब मैं कौन सी एक्टिविटीज़ करने वाला हूँ, लेकिन फिर भी कुछ डिटेल्स पर काम करना अभी बाकी है। मुझे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि मैं लाइव कर रहा हूँ और तुम लोग मुझे देख रहे हो, लेकिन मैं मेरे फ्यूचर एक्टिविटीज़ के लिए अच्छे से काम करूँगा। मैं अब अपनी इस कैप को निकाल कर रेडी हो जाऊँगा तुम्हें अमेजिंग Jhope दिखाने के लिए। Thank you and I love you. फिर इसके बाद Jhope कहते हैं कि अब मैं कुछ कमेंट्स पढ़ के यहाँ से जा रहा हूँ क्योंकि अब मुझे जाना होगा। फिर Jhope कमेंट पढ़ते हैं कि मिलिट्री में उसके लिए सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग क्या रहा, जिस पर Jhope बताते हैं कि मेरे लिए तो सब कुछ ही बहुत कुछ चैलेंजिंग रहा था। मैं पहले ट्रेन हुआ, फिर मुझे एक रोल दिया गया जिस पर मैं काम करने लगा, लेकिन मेरे ट्रेनिंग टाइम पर जब मैं ट्रेनिंग कर रहा था तो हमारे थकने के बाद भी हमें वाटर पीने के लिए नहीं दिया जाता था और ये चीज़ मेरे लिए काफ़ी हार्ड थी। तो इसीलिए जब मैं इंस्ट्रक्टर बना तो मैं सभी ट्रेनीज़ को पानी पीने से कभी मना नहीं करता था। फिर आर्मी Jhope से पूछती है कि वो इस टाइम कैसे इमोशंस को फील कर रहा है, तो Jhope कहता है कि मुझे अभी सोकर कल उठने की ज़रूरत है क्योंकि तभी मुझे विश्वास होगा कि मैं मिलिट्री से डिस्चार्ज हो गया हूँ। मैंने सुना है कि जिन हुआंग मेरे साथ कुछ करना चाहते हैं, जिन हुआंग तुम्हें जो करना है तुम कर सकते हो। फिर आर्मी Jhope से पूछती है कि अब वो कहाँ पर सबसे पहले ट्रैवल करना चाहता है, तो Jhope कहता है कि इस वक्त मेरे लिए सभी जगह ट्रैवल जैसी है। मैं लाइव आने से पहले डांस प्रैक्टिस रूम में गया था और वहाँ पर जाना मुझे ऐसा ट्रैवलिंग जैसा लग रहा था। फिर आर्मी Jhope से पूछती है कि क्या आप हम साथ में टाइम बिताएंगे, तो Jhope कहता है कि हाँ, अब हमारे पास टाइम के अलावा और कुछ भी नहीं है साथ में बिताने के लिए। फिर Jhope हमें ये केक दिखाते हैं जो कि कंपनी ने उसके लिए प्रिपेयर करा है। फिर Jhope एक कमेंट पढ़ते हैं जिसमें आर्मी उसे उसकी signature line I am your hope वाली बोलने को बोलती है। तो Jhope कहता है कि ठीक है, मैं लाइफ को यही लाइन बोल के बंद करूँगा। Then Jhope अपनी सिग्नेचर लाइन को बोलते हैं, फिर कहते हैं कि तुम्हें अब मैं अमेजिंग चीज़ें दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करूँगा, हमें इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए thank you so much, ये मेरा as a soldier last heart है, good bye. And then J-hope अपनी इस फर्स्ट मिलिट्री डिस्चार्ज लाइफ को यहाँ पर एंड कर देती हैं।
तो दोस्तों, Jhope के मिलिट्री से डिस्चार्ज हो जाने के बाद उसकी ये फर्स्ट वीवर्स लाइव का मेरी तरफ से हिंदी ट्रांसलेशन आप सबको कितना ज़्यादा अच्छा लगा इसके बारे में मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। Thanks for watching.